सजा दे रहे हैं हम लोग सुनने ना आप यूट्यूब के उपर सोशल मीडिया पे सुनने ना इनके बीजेपी वालों के भाशन बीजेपी वाले संसद में खुले आप बोल रहे थे चैलेंज कर रहे थे कि दिल्ली के मुख्य मंत्री ने किसानों का समर्थन क्यों करा दिल्ली के मुख्य मंत्री ने किसान अंदोलन का समर्थन करा इसलिए केजरीवाल को ये सजा दी जा रही है मैं उनको कहना चाहता हूँ हमारे तीन सो किसान भाईयों ने शहादत दे दी अपनी जान दे दी इस किसान किसान अंदोलन के लिए अगर केजरिवाल की जान भी चली जाए आपकी किसी सजा से नहीं डरते हैं हम लो आज ये जो किसान अंदोलन है हर भारत वासी का फर्जे है हर देश भक्त का फर्जे जो कहता है मैं भारत से प्यार करता हूँ उसका फर्ज है कि किसान अंदोलन का साथ दे जो आदमी किसान अंदोलन के साथ है वो देश भकत है और जो आदमी किसान अंदोलन के खिलाफ है वो गदार है वो देश का गदार है इस किसान अंदोलन को सफल बनाने के लिए केजरी वाल को जो भी कुर्बानी देनी पड़ेगी आज मैं इस मंच से आप लोगों को कहना चाहता हूँ मैं हर कुर्बानी देने के लिए तयार हूँ अभी परसो में सुशील गुप्ता जी से मेरी फोन पे बात हो रही थी इन्होंने बताया जी गाओं गाओं में जा रहे हैं इसकी तयारिया जिस महापंचायत की तयारी करने के लिए बोले जी गाओं गाओं के अंदर किसी पार्टी के नेता को नहीं घुसने दे रहे और जब आम आदमी पार्टी वाले जाते हैं तो लोग बुला काके अपने घर में उनको दूद पिलाते हैं जिन गाओं के अंदर दूसरी पार्टी के नेताओं का घुसना मना है जिन इलाकों के अंदर दूसरी पार्टी के नेताओं को दोड़ा दोड़ा के भगाया जा रहा है वहाँ पे आज आम आदमी पार्टी के कारेटा को इज़त बक्षी जा रही है पूरे देश के अंदर आज सब लोग एकी बात क्या रहे है कि आम आदमी पार्टी किसानों की पार्टी है अगर किसानों का कोई भला सोचता है तो आम आदमी पार्टी सोचती है मेरे लिए ये सबसे खुशी की बात है मेरे लिए ये बड़े सम्मान की बात है मेरे अंदर अपना हितैशी देखते हैं मेरे लिए इससे बड़ी बात नहीं हो सकती दोस्तों इसकी जो सजा देना चाहती है के अंदर सरकार मेरे को सजा दे मेरे को इसकी कोई परवा नहीं है हम लोग राजनीती में आये थे जनता की सेवा करने के लिए हम लोग राजनीती में हैं देश की सेवा करने के लिए छे साल हो गई दिल्ली में सरकार चलाते हुए छे साल में आप लोग भी जानते हो कि खूब काम की हैं दिल्ली के अंदर स्कूल बनवाएं हैं, अस्पताल बनवाएं हैं दिल्ली में बिजली मुफ्तोरी है पानी मुफ्तोरा है महिलाओं की बसों का में किराया नहीं लगता अगर महिला बस में सफर करें उसका किराया नहीं लगता खूब सड़के बन रही हैं खूब विकास हो रहा है दिल्ली के अंदर आप तो जाते रहते हो दिल्ली आपको पता होगा और इन छे साल में जब हम लोग दिल्ली का विकास कर रहे थे बीजेपी वाले हर छे साथ मीने में कुछ ना कुछ अड़ंगा अड़ा के हमारी शक्तियां छीनते रहते हैं चीनते रहें मैं बीजेपी वालों को कहना चाहता हूं तुम्हारे पास तो खूब शक्तियां हो गई अब बीजेपी तो इस देश की सबसे शक्तिशाली पार्टी है केंद्र में भी उनकी सरकार कितने सारे राज्यों में भी उनकी सरकार इतनी सारी शक्तियां होने के बावजूद केजरीवाल ने दिल्ली में इतने स्कूल बनवा दिये बीजेपी ने पूरे देश में मिलके एक स्कूल नहीं बनवाया एक कालिज नहीं बनवाया एक अस्पताल नहीं बनवाया बता तो जी बनवाए हो तो आप इतने जने आ रहे हो पुरे अर्याना के कोने कोने से आपके जिले में आपके गाओं में आपके मौले में कोई स्कूल बनवाए हो इन्होंने बंद जरूर करा दिये कई स्कूल बंद करा दिये इन्होंने गलत नहीं कहा रहा वाई साब एक स्कूल नी बना इतनी शक्तियां इनके पास अपार शक्तियां अपार साधन इनके पास इतनी शक्तियों और इतनी सारी शक्तियां इन्होंने मेरी भी छीन ली फिर भी इनसे एक स्कूल नी बना एक अस्पताल नी बना एक कालिज नी बना मैं इनको कहना चाहता हूँ बीजेपी वालों को स्कूल और उस्पिताल बनाने के लिए जन्ता की सेवा करने के लिए शक्तियों की जरूरत नहीं होती नियत की जरूरत होती है तुमारे पास शक्तियां तो बहुत है तुमारी नियत खराब है केजरिवाल के पास शक्तियां नहीं है हमारी नियत साफ है तुम हमारी जितनी मर्जी शक्तियां छीन लो ये इस दिल्ली के अंदर स्कूल बने थे और बनते रहेंगे दिल्ली के अंदर अस्पिताल बने थे और बनते रहेंगे जितना काम ये बीजेपी के केंदर सरकार और इनकी सारी सरकारे मिलके पांच साल में जितना काम नहीं कर पाई बाई साथ चैलेंज करता हूँ अकेले हम लोगों ने हमारी सरकार ने दिल्ली के अंदर करके दिखा दिया उतना का आप पूरे देश में कहीं चले जाओ तमिलाडू चले जाओ केरला चले जाओ आंदरपरदेश चले जाओ साउथ हिंडिया चले जाओ किसी भी आदमी को पकड़ के पूछ लो बाई साब दिल्ली में केजरी वाल है उसने कुछ काम करा किसी से पूछ लो बताएगा हाँ जी स्कूल तो ठीक कर दिये कहेगा की नहीं कहेगा आप कहीं चले जाओ पूर्वी भारत में नागलेंड चले जाओ त्रीपरा चले जाओ बंगाल चले जाओ भियार चले जाओ किसी सी अद्मी को पूछ लो बाई साब दिल्ली में केजरी वाल ने उसने कुछ काम करा काई गा हाँ जी अस्पताल तो ठीक कर दिये आप जम्मू कश्मीर चले जाओ पूछो भाई साब केजरी वान ने कुछ काम करेगा कहेगा आजी बिजली फ्री कर दी उसमें आप गुजराथ चले जाओ पूछो केजरी वान ने कुछ काम करा बुला आजी पानी ठीक कर दिया, स्कूल ठीक कर दिया, स्पताल ठीक कर दिया और आप पूरे देश में कहीं चले जाओ और पूछो बीजेपी ने कुछ करा पांच साल में कहेंगे जी उन्होंने किसान बरबाद कर दिये व्यपारी बरबाद कर दिये यूथ बरबाद कर दिया, युवा बरबाद कर दिये, सब को बरबाद करने के सिवा, भाई साब इतने सारे आदिमी बैठें, अगर बीजे पी ने एक काम कराओ, पांच साल में इतनी शक्तियां, इतने एक काम कराओ, मिर को बता देना जी, कोई एक काम कराओ, पांच साल में क को एक काम इनोंने करा हो दंका तो बाइसाब आ इनके पास शक्तियां तो बहुत है नियत खराब है इन 75 साल में इस देश पे दोई पार्टियों ने राज करा बीजे पी और कॉंग्रेस दोई पार्टियों ने पिराज करा 75 साल में आज देश की जनता पूछेगी कि अगर पांच साल के अंदर दिल्ली में स्कूल ठीक हो सकते हैं तो 75 साल में बीजे पी और कॉंग्रेस वालों बताओ 75 साल में तुमने क्यों नहीं कि आज देश की जनता पूछेगी कि अगर पांच साल के अंदर दिल्ली में बिजली 24 गंटे हो सकती है free मिल सकती है बिजली बाई साथ दिल्ली में हर आदमी की बिजली free कर दी 24 गंटे कर दी दिल्ली में अगर बिजली free हो सकती है 24 गंटे हो सकती है तो बीजेपी वालो कॉंग्रेस वालो बताओ तुमने 75 साल में क्यों नहीं करी दिल्ली के जन तब पूछेगी इन से सवाल पूछेगी इनको जवाब देने पड़ेंगे और ये सारे जने मिलके ये सारे पार्टी वाले मिलके मेरे पीछे क्यों पड़े हैं ये सारे जने मिलके मेरे पीछे इसलिए पड़े हैं ये अगर मैं भी सत्ता में आने के बाद बदल जाता आज भी आपके सामने वो ही केजरीवाल खड़ा है जो दस साल पहले केजरीवाल था इतना सा भी नहीं बदला मैं उतनी इमानदारी के साथ काम कर रहे हैं जो पहले काम करते थे यह सारी पार्टियां चाहती है केजरीवाल भी हमारे जैसा हो जाए यह चाहती है मैं भी अपना घर भी भरू थोड़ा मैं कमा हूँ थोड़ा इनको कमाने कमा के दूँ तो यह मेरी शक्तियां नहीं चीनते तो यह मेरे मेरे खिलाफ नहीं होते आज ये सारे मेरे खिलाफ इसलिये हैं क्योंकि मैं इनके जैसा नहीं बना आज भी मैं देश की सेवा कर रहा हूं जनता की सेवा कर रहा हूं अब भाई सब छोटे बच्चे होते थे हम मास्टर पढ़ाया करता था कि दुनिया में तीन किसम के देश होते हैं विक्सित देश, डवलप्ड कंट्री जो अमीर देश होते हैं विकास शील देश, डवलपिंग कंट्री और ए विक्सित देश जो देश विक्सित नहीं है तो बच्पन में पढ़ा करते थे भारत विकास शील देश है तो मास्टर से पूछते थे जी हमारा देश विकास शील है तो ये विक्सित कब बनेगा ये अमीर देशों की कैटेगरी में कब आएगा तो मास्टर कहता था पांच-दस साल में आ जाएगा बाइज अब 40 साल तो हो गए सारी पार्टियां आली सारी पार्टियां चली गई आज भी जो बात मास्टर मेरे को बढ़ाता था अब मेरे बेटे को बढ़ाता है आज भी मेरे बेटे को कहते है भारत विकास शील देश है कब होएगा विक्सित पांच साथ सा ऐसे यूं नहीं होने वाला इन पार्टियों के भरोसे नहीं होने वाला दोस्तो मेरी जिन्दिगी का तो एक ही सपना है अपने जीते जी भारत को दुनिया का नंबर वन देश बनाना है दिल्ली बदल के दिखा दी पांच साल में पांच साल पहले दिल्ली का बुरा हाल था आज दिल्ली की जनता इतनी खुश है और इतना प्यार करती है पिछली बार 67 सीट दी थी इस बार 62 सीट दी है दिल्ली बदल के दिखाई है अब मैंने तो भगवान से मेरी सेटिंग है जी, भगवान से मैंने सेटिंग कर रखी है, कि इस पृठ्वी से मेरे को तब तक मौत नहीं आएगी जब मैं अपने भारत को दुनिया का नंबर वन देश जब तक मैं ना देख लो और यहां जितने किसान भाई आए हैं, सारे किसान भाईयों को मैं कहना चाहता हूँ, थाड़े रहना, चिंता ना करना, दिल्ले में थारा छोड़ा बैठा है सी हम अंत तक, चाहे कोई की मत चुकानी पड़े, अंत तक किसान अंदोलन का साथ देंगे, और दोस्तों मेरा दिल कहता है, समय लग जाए, लेकिन किसानों की मांगों के सामने, किसान अंदोलन के सामने, बीजेपी को जुकना पड़ेगा, केंदर सरकार को जुकना पड़ेगा, इनका गरूर कातम है